मैं आपको बताना चाहूँगा इंडिया की सबसे बड़ी गेमिंग फ्लेट्फरम रेडियना के बारे में जहां आप किर्केट, फुटबॉल और वन सिक्ष्टी प्लस गेम केलकर लागव क्रोडो रुपेज जी सकते हो यह 85 ब्रांचेश पर उपरेट होती है और साथ ही 24-7 विड्रोल भी देखने को मिलता है यहां रजिस्टेशन और डॉक्यमेंटेशन की कोई प्राब्लम नहीं होगी तो आप लोग पिन कमेंट में दिये लिंक से इनको टेलिग्राम और वाट्सअप पर कॉंटेक्ट जरूर करें हे गाईस कैसे हैं आप सबी लोग फागत है आपका IPL से जुड़ी है एक और इंट्रस्टिंग वीडियो में इस वीडियो में हम बात करेंगे पंजाब टीम के बारे में कि पंजाब टीम से क्या बड़ी अपडेट्स निकर करा रही हैं इसके अलावा IPL से जुड़ी कुछ एम ख़गरों के बारे में जानेंगे तो वीडियो को पूरा देखिए वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाली है और अगर आप भी पंजाब टीम के और क्रिकेट के फैन है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए हम पंचाब टीमसे और क्रिकेट से जुड़ी हर अपडेट्स आपको देते रहते हैं तो सबसे पहली अपडेट्स आ रही हें पंचाब टीम के प्रैक्टिस मैच को लेकर जैसा कि IPL 2022 सुरू हने से पहले सबी टीमों ने practice camp के साथ practice match भी कराया है ऐसे में पंजाब टीम की बात करें तो पंजाब टीम में IPL 2022 मेर्कुल 25 खिलाडियों की स्कॉट बनी है सब्सक्राइब काफी अची बलेवाजी किये खास करके शुरुवात के दो छे वरते उसमें थाकड बलेवाजी की जिसके लावा लियम निविक्सर ने चक्के चोकों की बरसाद की अर्जदी सिंग ने काफी अची गिन पाजी की वहीं बात करें राहुल चाहर की तो राहुल पक्षा और जितने भी ओवर्स इस खिलाडी अभी पंजाब टीम में उखलब दे वो सारे खिलाडियों अच्छा परफॉमेंस किया इसके अलावा भारते खिलाड़ों ने पिलेवन का हिस्सा होने वाले हैं ऐसे में पंजाब टीम के लिए काफी अच्छी बात रही खिए पंजाब टीम के लिए प्लेइंग इलेवन में चैन करना तो इतना मुश्किल होना ने चीह है अलागि जो खिलाडी पैरेट से मतलब प्लेइंग इलेवन का हिस्सा होने वाले तो उनको तो पंजाब की टिम खिलाएगी एक से दो चेंजे समय करते हो दिख सकती प्लेइंग लेवन में उनको इस्सा बनाती है नहीं बनाती है यह तो फ्लेइंग बनाने के बादी विज़ा चलेगा परिणों ने काफी अच्छी गिन पाजी कि एक प्रैक्टिस मैच में तो यह बड़ी अपडेट सारी थी पंजाब टीम को लेकर प्रैक्टिस मैच का डे-3 था यह इ क्योंकि वंडे सीरी अभी बाने सब्सक्राइब के लिए रवाना हो जाएंगे और कहीं ना कहीं पंजाब टीम से जल से जल जुड़ी आएंगे और जोनी बेश्चों के अभी तक कोई अपडेट्स नहीं आएंगे यह पहले मैं से उपलब दर रहेंगे और नहीं रहेंगे कि पंजाब टीम का पहला मैच से आर्शीवी टीम के साथ रोयल जेंशल बेंगलोर से 27 मार्च को ऐसे में दोनों ही टीमों के लिए यह मैच काफी टफ होगा और इंपोर्टेंट मैच होगा दोनों ही टीम अपनी बेस्ट बेस्ट प्लेंग लिए पर उतारेगी इसके मुकाबले की बात करें तो पूल 28 मैच हुए और उसने पंजाब की टीम भारी पड़ीये आकड़ें आप सबी लोग को बता दो तो पंजाब की टीम 15 मैच जीती है तो वहीं आर्शीवी की टीम 13 मैच जीती है यानि कि पंजाब की टीम 2 मैच उसी लीड कर रही है और यह 29 मै तो आईपील 2021 में बेड़ी ते 48 मैच में और उसमें आर्चीवी की टीम 6 रन से मैच को जीत ली थी पहले बल्ले बाजी करते हुए तो हो सकते हैं पंजाब की टीम इस साल थोड़ा पलटवार करें और पहले मैच में आर्चीवी टीम को सिकल दे हैर अभी आईपील 2022 सुरू हो पर मैं आप सबी लोगों को हैट टो हैट मुकाबले की जानकारी जी या हाला कि इस पे इतना विश्वास नहीं कर सकते हैं यह तो एक रिकॉर्ड है पर यह भी जाना जरूरी है और इसके अलावा एक और आप सबी लोगों को बताना चाहूँगा जैसा कि अभी तक आईपी ट्रॉफी एक बार भी जीतिया में है पंजाब के लगा उनके खिलारियों ने को ब्ल followed by हारी पेसा में बती नहीं है तहूए 구ji की लिखास्य को को इप यह तक पहलों करते हैं उमीद करता हूँ कि हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो के एक लाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्षन में अपनी राय बताना मत बोलिएगा और अगर आप भी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए हम पंजाब टीम से और क्रिकेट सुझूरी तमाम खबरे आप सभी लोगों को देते रहते हैं मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल रखिए